सबसे पहले डिस्कस करते हैं चाइल्ड विटनेस को। चाइल्ड विटनेस क्या है? जैसा कि आप समझ ही गए होंगे इसके नाम से कि एक बच्चा जब अपनी टेस्टिमनी रिकॉर्ड कराने कोर्ट में जाएगा तो उस बच्चे की टेस्टिमनी कितने रिलायबल होगी, क्या रिलायबल होगी भी या नहीं, क्या एडमिजिबल होगी भी या नहीं। तो जब भी चाइल्ड विटनेस होगा तो उस केस में जो भी टेस्टिमनी उसमें उसने उस बच्चे ने कोर्ट में दी है, उस केस में कोर्ट उसे ज़्यादा केयरफुली इवेल्युएट करेगी कि क्या उस बच्चे को पहले से ट्यूटर तो नहीं किया गया कि तुम्हें जाकर कोर्ट में यही बोलना है। तो ट्यूटरिंग को कोर्ट चेक करेगी, या फिर हम कह सकते हैं कि कोर्ट पहले उस बच्चे की प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन करेगी। जैसे कि उस बच्चे से पूछा जाएगा कि आपके स्कूल में पढ़ते हो, आपके फ्रेंड्स क्या हैं, आपका सर्कल क्या है, ताकि अगर ट्यूटर किया भी गया है तो कोर्ट को समझ में आ जाए, और अगर ट्यूटर किया भी हुआ है तो बच्चा उस ट्यूटरिंग वाली चीज़ को कोर्ट में ना बोले। तो सबसे पहले प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन करके ये आ, पता किया जाएगा कि क्या उस बच्चे को ट्यूटर किया गया है या नहीं। तो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्या होती है, जैसे उसके बारे में पूछना, उसके स्कूल, उसके फ्रेंड्स के बारे में पूछना, या फिर आप कह सकते हैं कि section 118 of the Indian Evidence Act को चेक करने के लिए क्या इस बच्चे में किसी क्वेश्चन को समझने और उसका रेशनल आंसर करने की कैपेबिलिटी है भी या नहीं। यानी 118 of the Indian Evidence Act को चेक करने के लिए सबसे पहले इस बच्चे की प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन की जाती है, और अगर उस प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के बाद कोर्ट इस बात से सेटिस्फाई होती है कि इस बच्चे को ट्यूटर नहीं किया गया है, तो इस बच्चे की जो टेस्टिमनी होगी वो कंप्लीटली रिलायबल होगी और एडमिसिबल भी होगी। I hope child witness clear हो गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट विटनेस की तरफ। नेक्स्ट है हमारा इंटरेस्टेड विटनेस। जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, एक ऐसा विटनेस जो कोर्ट में गवाही देने आया है, उसका उस केस में या उसका उस पार्टी से कोई ना कोई इंटरेस्ट है गवाही देने में। तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। पहला तो जो गवाही देने आया है वो एक थर्ड पार्टी है, वो डिसइंटरेस्टेड है, केस का कोई भी डिसीजन हो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, साथ ही अनरिलेटेड है, ना तो विक्टिम का रिश्तेदार है और ना ही एक्यूज्ड का रिश्तेदार है। जैसे कि बायस्टैंडर्ड, बायस्टैंडर, जैसे कि लड़ाई झगड़ा हुआ, आसपास जो लोग खड़े हुए थे, इसका ना उनका ना तो केस से कोई लेना देना है और ना ही वो किसी बंदे से, पिटने वाले से या मारने वाले से किसी से भी रिलेटेड नहीं है। तो वो बंदा अगर आके गवाही देता है तो उसे हम कहेंगे इंटरेस्टेड विटनेस, ठीक है। तो और उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है कि एक थर्ड पार्टी है जो कि इंटरेस्टेड है उस केस में गवाही देने के लिए, पर अनरिलेटेड है, रिश्तेदारी नहीं है। जैसे कि ट्रैप विटनेस, फंसा लिया गया कि तुम्हें जाके उस केस में ये गवाही देकर आनी है। तीसरा आ जाता है एक ऐसा विटनेस जो कि रिलेटेड है विक्टिम से या एक्यूज्ड से, ठीक है, उसका रिलेशन है कि अगर मैंने सज़ा करवाई तो मेरा बदला पूरा हो जाएगा, या अगर मैंने इसके फेवर में दी तो ये मेरा रिलेटिव बच जाएगा, मुझे इसके फेवर में ही देनी है, उसके खिलाफ ही देनी है। सीइंग इन इंटरेस्ट, क्या इंटरेस्ट है उसका कि वो एक्यूज्ड की पनिशमेंट देख सके, तो ऐसा पर्सन जो रिलेटेड है और चाहता है एक्यूज्ड की पनिशमेंट हो, तो इस तरह के विटनेस को भी हम इंटरेस्टेड विटनेस कहेंगे। तो ध्यान रहे, जहां पर भी इंटरेस्टेड विटनेस आएगा, इंटरेस्टेड विटनेस के केस में कोर्ट एक इंडिपेंडेंट कोरोबोरेशन मांगेगी कि कोई इंडिपेंडेंट विटनेस होना चाहिए इंटरेस्टेड विटनेस की टेस्टिमनी को कोरोबोरेट करने के लिए। एग्जाम्पल से समझ लीजिए, जैसा कि मान लीजिए ए और बी दो एक्यूज्ड हैं, दोनों ने एक्स पर्सन की पिटाई करी है, जो एफआईआर कटी ए और बी दोनों के खिलाफ कटी। अब ए के खिलाफ कोई मजबूत गवाह नहीं है तो बी को कहा गया आप अकॉम्प्लिस बन जाओ। अब बी क्या हुआ, इंटरेस्टेड विटनेस हुआ कि अगर मैं ए के खिलाफ गवाही दूंगा तो मैं बच जाऊंगा, ठीक है। तो जहां पर भी इंटरेस्टेड विटनेस होगा वो उस केस में कोरोबरेशन कोर्ट देखेगी। अब यहाँ पे क्योंकि वो एकॉम्प्लिस बन गया है तो एकॉम्प्लिस के लिए जिस तरह की एक एकॉम्प्लिस की टेस्टिमनी रिकॉर्ड की जाती है उसी तरीके से यहाँ पे भी एकॉम्प्लिस की टेस्टिमनी यानी इंटरेस्टेड विटनेस की टेस्टिमनी रिकॉर्ड की जाएगी और वो भी अपने आप में रिलायबल नहीं होगी, उसको भी एक इंडिपेंडेंट कोरोबोरेशन की ज़रूरत होगी। आई होप इंटरेस्टेड विटनेस भी क्लियर हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट विटनेस जो हमने डिस्कस करना है वो है इंजर्ड विटनेस। जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, इंजर्ड विटनेस यानी कि एक ऐसा पर्सन जो कि कोर्ट में गवाही देने आया है और वो इंजर्ड है, यानी कि जब वो इंसिडेंट हुआ था वो वहां पे प्रेजेंट था और उसकी वहां पे प्रेजेंस की वजह से उसे चोटें लगी थी। तो यहाँ पे कोर्ट के सामने ये बिल्कुल क्लियर है कि जो पर्सन वहाँ खड़ा होकर अपनी आंखों से पूरा इंसिडेंट देख कर आया है और साथ ही ये प्रूव होता है क्योंकि वो वहाँ पे प्रेजेंट था इस वजह से उसको ये चोटें लगी हैं, तो इस तरह के जो विटनेस की टेस्टिमनी होती है वो रिलायबल होती है जब तक कि कोई स्ट्रॉन्ग ग्राउंड ना हो उसकी एविडेंस की रिजेक्शन का, उसकी टेस्टिमनी के रिजेक्शन का। जब तक कोई स्ट्रॉन्ग ग्राउंड नहीं है तब तक उसकी जो विटनेस, उसकी जो टेस्टिमनी है वो रिलायबल है। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट विटनेस है हमारा चांस विटनेस। चांस विटनेस क्या है? एक ऐसा पर्सन जो कोर्ट में टेस्टिमनी देने आया है वो बाय चांस जिस प्लेस पे वो इंसिडेंट हुआ था वहाँ बाय चांस या बाय कोइंसिडेंस।
प्रेजेंट था। तो एक ऐसा पर्सन जो कोर्ट में टेस्टिमनी देने आया है एज अ विटनेस, वो प्रेजेंट था प्लेस ऑफ अकरेंस पे, जो उसकी प्रेजेंस थी वो बाय चांस थी। इस केस में ये थर्ड पर्सन भी हो सकता है, ये डिसइंटरेस्टेड पर्सन होगा उस केस में, ये अनरिलेटेड पर्सन होगा, जैसे कि एक बाय स्टैंडर्ड, वो वहाँ पर खड़ा हुआ था और उसने वो सारा इंसिडेंट अपनी आंखों से देखा और वो कोर्ट में अपनी टेस्टिमनी रिकॉर्ड कराने आता है कि मैं बाय चांस उस प्लेस पर प्रेजेंट था। तो इस तरह इस केस में जो चांस विटनेस है इसकी टेस्टिमनी एक्सेप्टेबल होती है, पर कहीं पर भी अगर डाउट होता है तो इसकी टेस्टिमनी डिस्कार्ड कर दी जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट विटनेस है हमारा हॉस्टाइल विटनेस। हॉस्टाइल विटनेस हमें सेक्शन 154 ऑफ the Indian Evidence Act में भी दिया गया है। हॉस्टाइल विटनेस क्या होता है, एग्जाम्पल से समझिए। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपना सपोर्ट करने के लिए एक्स विटनेस को अपने केस में बुलाया, वो कोर्ट में आने पर मेरा सपोर्ट करने से मना कर देता है या फिर अपोजिट पार्टी का सपोर्ट कर जाता है डेलिबरेटली, तो इसे कहेंगे हॉस्टाइल विटनेस। जब कोई विटनेस इस तरीके से करता है, यानी कि मैंने एक्स विटनेस को बुलाया मेरे फेवर में एविडेंस देने के लिए और वो मेरे फेवर में एविडेंस ना देकर सामने वाली पार्टी को सपोर्ट करने लगे, तो अब मैं with permission of the court उससे क्रॉस एग्जामिन नेचर के क्वेश्चन पुट अप कर सकती हूँ जो कि एडवर्स पार्टी दूसरी पार्टी के विटनेस से पुट करती है। कैसे समझिए, देखिए अगर मैंने किसी विटनेस को कॉल किया है, मैंने अपने फेवर में किसी विटनेस को कॉल किया है, तो मेरी ड्यूटी बनती है उसका चीफ रिकॉर्ड कराने की, चीफ एग्जामिनेशन जो उसकी क्रॉस एग्जामिनेशन करती है वो अपोजिट पार्टी करती है। पर हॉस्टाइल केस, हॉस्टाइल विटनेस के केस में अपोजिट है। हॉस्टाइल विटनेस के केस में क्या है कि क्रॉस एग्जामिन जो है वो मैं खुद करूँगी अपने विटनेस का, क्योंकि अब वो मेरे खिलाफ हो गया है, ठीक है। तो हॉस्टाइल विटनेस क्या है कि जब कोई विटनेस डेलिबरेटली मेरा सपोर्ट करने से मना कर दे या सामने वाली पार्टी का सपोर्ट करे, तो इसे हम कहेंगे हॉस्टाइल होना। अब इस केस में क्या होता है, ये आपको प्रोवाइड किया गया है 154 में। अब 154 की डेप्थ में हम नहीं जा रहे हैं, क्या समझना है मेन हमें कि हॉस्टाइल विटनेस क्या होता है। जब उस विटनेस को बुलाया, वो मेरे खिलाफ हो गया, तो अब मैं क्या कर सकती हूँ उससे with the permission of the court, court से परमिशन लेनी पड़ेगी कि ये विटनेस मेरा हॉस्टाइल हो गया है, मैं इसे क्रॉस एग्जामिन करना चाहती हूँ। तो with the permission of the court मैं उससे क्वेश्चन पुट अप करूँगी जो कि क्रॉस एग्जामिनेशन के नेचर के होंगे, सच्चाई बाहर लाने के लिए कि वो क्यों मेरे खिलाफ गवाही दे रहा है। अब यहाँ पे जब हम हॉस्टाइल विटनेस करते हैं तो हमें एक मैक्सिम ध्यान में रखनी है, falsus in uno falsus in omnibus, यानी कि अगर किसी स्टेटमेंट का एक पार्ट सपोर्टिंग नहीं है तो वो पूरी स्टेटमेंट सपोर्टिंग नहीं होगी। पर ये जो मैक्सिम है वो इंडिया में नहीं लगती है। तो मतलब कि कोई विटनेस आया तो उसने उससे दस क्वेश्चन पुटअप किए गए, उस दस में से उसने दो में मेरे अगेंस्ट गया और आठ में मेरे सपोर्ट में गया। तो जिस आठ में मेरे सपोर्ट में गया उस आठ का मैं यूज़ कर सकती हूँ और उन दो का मैं यूज़ नहीं करूँगी। इसलिए बोला गया कि ये मैक्सिम इंडिया में एप्लीकेबल नहीं है। तो यहाँ पे हमने पांच तरीके के विटनेसेस को डिस्कस किया है। आई होप ये पांच तरीके के विटनेस आपको क्लियर हो गए होंगे।